हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम है Sandeep Dikshit. Welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि how to change hexadecimal number into a decimal number. तो आइए शुरू करते हैं। मैं ब्रीफ कर दूं थोड़ा सा हेक्साडेसिमल नंबर्स को। तो बेसिकली जो हेक्साडेसिमल नंबर्स होते हैं वो कंसिस्ट करते हैं 16 डिजिट्स, जिनमें से नंबर्स जो होते हैं वो होते हैं 0 to 9 और लेटर्स जो होते हैं वो होते हैं A to F। और जहां तक लेटर्स की बात आई A to F, वो हमारे डेसिमल नंबर 10 to 15 से रिप्रेजेंट होते हैं। ठीक है, इसका मतलब ये हुआ कि जो 10 है वो हमारा इक्विवेलेंट है किसके, A के। जो हमारा B है वो इक्विवेलेंट किसके, 11 के। C जो इक्विवेलेंट है वो 12 के, D equivalent है 13 के, E equivalent है 14 के और F equivalent है 15 के। और जो हमारे हेक्साडेसिमल का बेस होता है वो कितना होता है, वो होता है 16। ओके, नेक्स्ट हम लोग बात कर लेते हैं उसके प्रोसीजर्स की, कन्वर्जन की। तो जो हमारे हेक्साडेसिमल के कन्वर्जन्स होते हैं वो बेसिकली हमारे सेम होते हैं, सिमिलर मेथड्स को फॉलो करते हैं जैसा कि हमारा ऑक्टल टू डेसिमल होता है। ठीक है, जो चेंज होते हैं बेसिकली वो हमारे चेंज होते हैं उनके बेस वैल्यू में। ठीक है, तो हम लोग उनकी बेस वैल्यू को चेंज करते हुए यहाँ पे अपने कन्वर्जन्स को परफॉर्म करेंगे। हेक्सा टू डेसिमल के कन्वर्जन को समझते हैं हम एक एग्जांपल के थ्रू। मान लीजिए कि मैंने एक एग्जांपल लिया that is 3D2 की बेस 16। यहाँ पे बेस 16 क्या रिप्रेजेंट करता है कि ये हमारा एक हेक्साडेसिमल नंबर है और d को हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे 13 से। तो हम लोग राइट मोस्ट डिजिट से स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले लिखेंगे 16 की पावर 0 इंटू 2, फिर लिखेंगे 13 इंटू 16 की पावर 1, फिर लिखेंगे 3 इंटू 16 की पावर 2। उसके बाद क्या करेंगे कि हम इन वैल्यूज को इवेल्युएट कर लेंगे। 16 की पावर 2 की वैल्यू होती है 256, 256 इंटू 3 होता है 768। फिर उसी तरीके से 13 इंटू 16 की पावर 1 की वैल्यू जो हो जाएगी वो हो जाएगी आपकी 208। फिर 16 की पावर 0 की वैल्यू हो जाएगी 1, 1 इंटू 2 की वैल्यू हो जाएगी 2। इन वैल्यूज को फिर हम लोग क्या करेंगे कि ऐड कर लेंगे। ठीक है, इन वैल्यूज को ऐड करने के बाद हम लोग कैसे लिखेंगे, तो इनकी जो वैल्यूज आएगी वो आएगी कि 3d2 की बेस 16 इक्वल टू 978 की बेस 10। ये हमारा डेसिमल नंबर हो गया। सो होप स्टूडेंट आपको ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल अच्छे से समझ में आ गया होगा। इसी बेस पे मैंने कई सारे क्वेश्चंस अपने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं, जहां से जाके आप उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। और उसके बाद आप मुझको ये भी कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं कि कैसी लगी आपको ये वीडियो। ठीक है, बाकी अगर कोई प्रॉब्लम हो तो वो भी आप मुझको कमेंट में लिख के दे सकते हैं। Thanks for watching students. कैसी लगी है आपको वीडियो? अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो वो भी आप कमेंट में लिख सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and take care.